हेलो, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का आपके अपने सुनीता शर्मा चैनल पर। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और कल थी होली, तो आप लोगों की होली कैसी मनी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। हमारे यहाँ तो कुछ अच्छी नहीं थी क्योंकि जो त्यौहार था पहला, बाबूजी के बाद पहला त्यौहार था, तो इस वजह से ना कुछ भी अच्छी नहीं थी। लेकिन बहुत लोग आए, इतने मतलब सब लोग मिलने आए, जो भी थे ना, कोई बाकी नहीं रहा, सब लोग मिलने आए। हमारे यहाँ ना जैसे कि सवा तीन साढ़े तीन बजे के करीब होलिका दहन हुआ था और उसके बाद में आना शुरू हो गया। और अगले दिन मतलब शाम तक ही इतनी भीड़ रही होली वाले दिन तक, जिस दिन पूजा मतलब होलिका दहन के बाद में ही आना शुरू हो गया था सब लोगों का मिलने के लिए। तो बहुत लोग आते हैं हमारे यहाँ मिलने के लिए, तो वो सब आए। तो कल तो मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया था, एक छोटा सा मिनी व्लॉग बनाया है, वो आप लोगों से शेयर करूँगी मैं। तो मैंने सोचा आज अपना ब्लॉग शुरू कर देते हैं क्योंकि ऐसे ही हो जाता है। और अभी नहा भी ली हूँ मैं, पूजा वगैरह भी हो चुकी है हमारी। कल भी हम लोग सुबह ही नहा लिए थे। हमारे यहाँ मतलब हम लोग तो नहा लेते हैं, जैसे होता है ना कि होली वाले दिन के होली खेल लो, लेकिन हम पहले पूजा वगैरह करते हैं, उसके बाद में होली हम हम लोग नहीं खेलते हैं, बिल्कुल भी होली नहीं खेलते हैं। हम दीदी वगैरह ने गुलाल लगा लिया था तो आपस में ही। और मतलब मुझे तो बिल्कुल ही, हम लोगों को किसी को भी पसंद नहीं है घर में होली वोली खेलना, बड़ी वाली दीदियाँ उनको भी पसंद नहीं है। तो हमारे यहाँ तो होली को कोई भी नहीं खेलता। बाकी बहुत होली हो रही है और आज बहुत हो रही है यहाँ पे। जैसे होली के अगले दिन ना वो होती है मिट्टी वाली, कीच वाली, मतलब इस तरीके की होली हो रही है ना बाहर। तो हम लोगों ने तो दरवाज़ा बंद किया हुआ है सुबह से और बच्चे भी सब अंदर हैं। इसी वजह से मैंने कहा ऐसे ही है ना, कभी उठा के बच्चों को ऐसे ही रख देते हैं, नाली वाली जो होती है ना उनमें कीचड़ में रख देते हैं। तो इस तरीके से होली हो रही है, बहुत ज़्यादा होली हो रही है अभी। और तो आज का दिन तो कुछ ऐसा ही हो रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि आज ज़्यादा कुछ कोई मतलब आएंगे भी नहीं, तो इस वजह से मैंने सूट ही डाल लिया है आज। क्योंकि आज तो होली मतलब होली के अगले दिन ना वो कीचड़ वाली जो होली होती है ना, तो वो बहुत बेकार लगती है बहुत ज़्यादा। <laughs> तो वो हो रही है आज। और अभी चलते हैं खाने पीने की तैयारी करेंगे। तैयारी तो मैंने कुछ कर दी है, जैसे कि मुझे बनानी है कचौड़ी। अब टाइम भी काफ़ी हो चुका है, मैंने सोचा मतलब बीच में ही काम वाम ख़त्म करने के बाद मैं सोच रही, मैंने कहा ब्लॉग भी शुरू कर देती हूँ, क्योंकि टाइम भी बहुत ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम हो रहा होगा। और मैंने तैयारी भी कर दी है और सब लोगों को कचौड़ी खानी थी क्योंकि और पूड़ी पूड़ी ना तीन चार दिन से चल रही हैं, फिर भी शाम को पकौड़ियाँ बनाई थी कल।
और सुबह को तो आप लोगों ने मिली मिनी ब्लॉग में देखी लोगे कि छोले चावल पूड़ी और वही सब रायता वगैरह वो सब बना था। और अब जो है फिर से डिमांड हो गई कचौड़ियों की कि कचौड़ी खानी है, तो मैंने कहा चलो बना लेते हैं कचौड़ी। तो कचौड़ी की तैयारी कर दी है, रायता वगैरह भी बना दिया है, चटनी बना ली है साथ में, खट्टी वाली मीठी वाली भी रखी हुई है अभी। अभी तो हमारे दही भल्ले भी रखे हुए हैं जो कि मैंने बहुत बनाए थे इस बार। और हम मेरी जो छोटी वाली ननद है ना वो नहीं आई है इस बार, क्योंकि वो सब लोग आते हैं तो मैंने अच्छे खासे बना रखे थे, खूब सारे बना लिए थे। मैंने कहा सब इकट्ठा होंगे, लेकिन वो लोग अभी बनाने लग गई हूँ मैं फूली फूली कचौड़ियाँ गर्मा गर्म, जो कि किस किस को पसंद है मुझे कमेंट करके बताना। हमारे घर में तो कचौड़ियाँ इतनी पसंद है कि कचौड़ियाँ का नाम सुन के ना कोई मना ही नहीं कर सकता, तो बहुत पसंद है। तो मैं लग रही हूँ कचौड़ियाँ सेकने के लिए, और दीदी जो है ना वो लगा लगा के दे रही हैं, तो सबको दे देंगी दीदी। बाकी मैंने रायता वगैरह ये सब कुछ तैयार कर लिया है, इसके साथ में चटनी भी बनाई है और रायता बनाया है, क्योंकि इस मतलब खाली कचौड़ियाँ या तो सब्जी बना लो, आलू टमाटर की सब्जी बनाती हूँ, वैसे आज नहीं बनाई है, लेकिन मतलब रायते के साथ में अच्छी लगती हैं। तो देखिए कचौड़ियाँ मेरी सिक्कर तैयार हो चुकी हैं, बहुत टेस्टी सी। और उसके बाद खाना वाना खाने के बाद मलाई रखी हुई थी थोड़ी सी, मैंने कहा इसको भी चला देते हैं क्योंकि ये भी काम ख़त्म <laughs> करना है, इसको भी निकाल के रख देते हैं। ऐसे एक साथ नहीं चलाती मैं, थोड़ा थोड़ा बना लेती हूँ बीच बीच में ना, फिर जो मक्खन होता है ना उसको एक साथ गर्म करती हूँ। तो इसको भी लग रही हूँ मैं चलाने के लिए, और ये भी घी मक्खन भी बन के तैयार हो जाएगा। जैसे कभी बच्चों को ताज़ी ताज़ी खाना होता है ना किसी के साथ में, तो वो भी खा लेते हैं उसको। हेलो राधे राधे। तो ये वीडियो मैंने दो दिन पहले शुरू किया था और आपसे बात ही नहीं हो पाई, फिर ना इसका एंड हो पाया। दो दिन मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया, सोचा आज थोड़ा सा बात करती हूँ आपसे और इस वीडियो का एंड करती हूँ। और आज है सैटरडे और ये वीडियो मैंने थर्सडे में शुरू किया था, शायद थर्सडे में शुरू किया था और आज सैटरडे को इसका एंड कर रही हूँ मैं। सोचा थोड़ा सा करती हूँ बात आप लोगों से। और जो मेरी ननद हैं वो जा चुकी हैं, बड़ी वाली जो दीदी आई थी वो जा चुकी हैं, कल चली गई थी वो सुबह सुबह। और देखो किसी के पास इतना टाइम नहीं होता, बस यही है त्यौहार की वजह से बस आना पड़ता है। नहीं होली के त्यौहार पे तो कोई भी नहीं आता ना, मतलब अपने घर पे ही करते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा वो होती है रास्ते में भी सब बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है होली पे। लेकिन अब की बार जो है आना था तो इस बहाने से आ गए सब। अभी दीदी रुकी हुई हैं, मेरी जेठानी जो है वो रुकी हुई हैं, वो भी चली जाएंगी एक आध दिन में, क्योंकि वही ना ज़्यादा टाइम किसी के पास नहीं होता, क्योंकि हम लोग ही नहीं निकल पाते कहीं जाने की सोचे ना तो सौ बार सोचना पड़ता है, तब कहीं जाके निकल पाते हैं।
और आज जो है ना मतलब शाम को, कल शाम को मेरी बुआ जी जो है उनका बहुत मतलब बड़ा एक्सीडेंट हुआ है और उनके बहुत चोट लगी है पैर में पैर में फ्रैक्चर हुआ है। अभी एडमिट हैं अलीगढ़, ऑपरेशन हो रहा है आज, मतलब अभी शाम के टाइम कुछ देर पहले ही बात हुई मेरी, तो ऑपरेशन हो रहा है। बड़ा अजीब लगता है कि कहीं से आ रही थी, अलीगढ़ से आ रही थी वो, और एक रास्ते में पता नहीं क्या बुग्गी वाले, पता नहीं क्या हुआ, जो बुग्गी भैंसा होता है वो मतलब भागने लगा थोड़ा, तो इस तरीके से वो तो बाइक थोड़ा धीरे थी फिर भी, लेकिन बहुत चोट लगी है वो उनको। तो होता है, बहुत दुख हुआ उनका सुनकर कि मतलब कहीं जाते हैं ना तो रास्ते में बस ये ये घर पे पहुंच जाओ ना तो समझ लो कि अच्छा है, नहीं तो रास्ते में बस ऐसे ही है, खुद अच्छे से चलाओगे सामने पता नहीं क्या है क्या नहीं है। क्योंकि आजकल क्या होता है रोड पे है ना, रात वात में जैसे गाय चलती है दिन छुपे, वो तो दिन भी नहीं छुपा था, पौने पाँच बजे की बात है शायद, लेकिन वही है, होनी होती है ना तो वो हो के रहती है। और जल्दी से ठीक हो जाए बस। लेकिन अब रेस्ट तो है ही, कम से कम एक डेढ़ डेढ़ महीने का रेस्ट तो है ही, जब इतना कुछ हुआ है, बहुत चोट लगी है उनको। अब ये है भाई ठीक है, भगवान की कृपा से वो ठीक है। बाइक वाइक भी ऐसे ही हो गई, दोनों बुआ जी और भाई थे दोनों, आप लोगों ने देखे ही हैं मेरी बुआ जी और भाई देखे ही हैं ज़्यादातर ब्लॉग में, तो उनको बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई है। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। आई होप मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर मिलती हूँ एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।